Hi everyone, जब हम UPSC के preparation करते हैं, you already know कि ये देड़ दो साल का procedure होता है source time period में हमको कुछ milestones मिलते हैं जब हम वो milestones cross करते हैं, तो हम अपनी journey को पीछे मुड़ के देखते हैं कि हमने कितना रास्ता cover किया है और क्या क्या हमारी गलतिया है और क्या improvement हम कर सकते हैं जैसे for example अगर आप 2024 के तयारी कर रहे हो, तो 2023 के pre का result आ जाएगा, उस time पे आपको एक realization होगा इसके बाद जो second milestone आता है, वो mains का exam खतम होने के बाद आता है तीसरा होता है कि जब दिवाली बीद जाती है, तब almost लगता है कि ये साल तो निकल गया है अब हम next year में एंटर करने वाले हैं, हमारे पास 2,5 महीना आए, mains को prepare करने के लिए पांचवा आपको तफ फिल होगा जब आप नए साल में एंटर करोगे and the final milestone is जब आपके prelims का notification आएगा एक बार notification आजाता है, तो फिर UPSC का cycle start हो जाता है अगर आप इन 6 milestones को देखो, तो इस वक्त आप तीसरे पैदान पर कड़े हो that means कि दिवाली खतम हो गया है, और ये वक्त है introspect करने का कि आपने क्या किया है और कितना कुछ करना बाकी है मुझे काफी लोग के message आते हैं, काफी लोग ऐसे भी हैं जिनका 3-4 attempt हो गया है, बट उनका pre नहीं clear हुआ है और आप वहीं देखते होगे कि कुछ लोग के लिए success बहुत ही smooth process होता है वो कितने बाद भी pre देते हैं, उनका clear हो जाता है इवन आप ये भी देखोगे कि 2023 का जब final result आएगा उसके बाद जिनका नहीं होगा, वो फिर से 2024 का exam देंगे वहाँ भी काफी लोग pre clear कर लेंगे and I think कि उनको मुश्किल से एक हफता, दो हफता या तो बहुत ज़ादा हुआ, तो तीन हफता मिलता है जब वो clear कर सकते हैं, तो आपके पास अभी तो 6-7 मेना बाती है now देखो, कोई भी exam clear करने के लिए आपको एक simple template follow करना होता है हर exam का अपना एक particular nature होता है और उस nature के हिसाब से आपको preparation करनी होती है कुछ important check boxes है जिनको अगर आप tick कर देते हो then मैं आपको 100% shorty से कहता हूँ कि आपका pre बिलकुल नहीं रुकेगा but उन चीजों को आपको follow करना होगा because आप pre को देखो तो there is no means without pre अगर आपका pre नहीं clear होगा तो आपके पास कुछ बचेगा नहीं कर आपका pre clear हो जाता है तो आपको बहुत कुछ मिलता नहीं है वहागा अगर आपका pre ही नहीं clear होता है तो आप back to zero हो जाते हो And the third thing is कि अगर आपका pre clear हो जाता है तो आप उस पूरे period के लिए significant हो जाते हो By saying significant I mean to say कि आपका time जो रहता है वो valuable हो जाता है आपका pre clear हो जाता है तो आप mains में लग जाते हो आप mains को अच्छे से prepare करते हो उसके बाद आप mains की result का wait करते हो तो आप उस cycle में बने रहते हो मानला आपका pre ही नहीं clear होगा उसके बाद देर दो महिना तो इसी गम में चला जाता है कि हमारा pre नहीं clear हुआ है फिर आप cope up करते हो अपना plan बनाते हो zero से start करते हो काफी लोग वापस pre में ही लग जाते है आपकी नहीं mains की तयारी अच्छे से हो पाती है और नहीं pre की तयारी हो पाती है this is the reason I want to emphasize की कोशिश करो कि कुछ भी करके जो भी करना पड़े आपको चाहे जितनी भी महनत करनी पड़े इस बार pre आपको clear करना ही है इस तयारी में पढ़ाई का जो pressure रहता है वो तो रहता ही है साथ में external pressure भी बहुत आता है fear of failure होता है की पता नहीं exam clear होगा की नहीं होगा peer pressure काफी आता है आपको जो friends हैं आपको जो colleagues हैं उनकी life बिल्कुल अलग track पर चल रही है और human nature होता है न compare करने का आप अपनी life को उनकी life से compare करोगे की भाई वो लोग कमा रहे हैं वो लोग घूम रहे हैं और मैं अभी तक घरवालों से पैसे माग रहा हूँ एक loop में फसा हुआ हूँ देखो मैं यहां आपको एक story बताता हूँ I don't know की कितने लोगों ने सुना होगा आपको पता होगा की जो elephant है वो 18 से लेके 22 महीने तक pregnant रहती है और वहीं जो dog है वो 2 या 3 महीने के लिए pregnant होती है So एक हाथी और कुत्ता दोस्त थे दोनों साथ में pregnant हुए थे दो महीना बीटता है डॉग 6 puppies को birth देती है उसके बाद फिर से cycle चलता है फिर 2 महीना बीटता है डॉग फिर से 2 puppies को birth देती है और ऐसे करते करते ये cycle continue रहता है जब 18 महीने हो जाते है तो dog जाके elephant से पूर कि are you sure कि तुम pregnant हो because हम और तुम साथ में pregnant हुए थे मैंने 3 बार बच्चों को birth भी दे दिया है बर तुम अभी भी pregnant हो what's going on तो इस पे elephant का reply आता है कि जो मैं carry कर रही हूँ वो elephant का बच्चा है जब मेरा बच्चा पैदा होगा ground को hit करेगा तो ground shake करेगा earth को feel होगा जब मेरा बच्चा road cross करेगा तो लोग रुख के देखेंगे उसको admire करेंगे so what I carry draw attention what I am carrying is mighty and great and hence it takes time so आपको इस story से ये समझना होगा कि आपका life और किसी और का life बहुत अलग है उनका goal अलग है उनका peak अलग है उनका aim अलग है आपका peak different है आपका ambition different है जो चीज़ आप कर रहे हो उसमें आपको बहुत sacrifice देना होगा but at the end it's all worth it preparation के phase में दो type के लोग आपको मिलेंगे कुछ लोग तो ऐसे होंगे जो आपको बोलेंगे कि भाई तुम से ना हो पाएगा तुम क्या कर रहे हो और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जो आपके pseudo welvisher होंगे जैसे result आएगा तुरंत आपको phone करके आपके result पूछने लगेंगे इवन दो उनको पता होगा कि आपको नहीं हुआ है बट फिर भी सिर्फ मजा लेने के लिए आपको इस preparation के phase में इन दोनों type के लोगों से दूर रहना है because ऐसे questions से क्या होता है कुछ experience का ego हट होता है and कुछ का moral हट होता है भले ही एक भी दोस्त ना रहे है but ऐसे लोग ना रहे हैं आपकी life में now देखो जिन templates की में बात कर रहा हूँ I know की सब को यह चीजे बता है but I can assure you की बहुत ही कम लोग हैं बहुत ही miniscule number है जो इस चीज़ को letter and spirit में implement करते हैं सुनना बहुत easy होता है but the most important thing is की planning and execution template में जो सबसे पहला point है वो है आपका PYQ analysis बहुत ज़ादा important है कुछ करो या ना करो बट आप PYQ analysis को छोड़ नहीं सकते हो मैंने अपने last video में भी इसकी बात की है कि आपको PYQ कैसे analyze करना है उसका link मैं आपको description box में दे दूँगा in short यहां बात करें तो आपको theme पता चल जाएगा कि कौन कौन से theme important है जिससे आपका UPSC का syllabus जो है ना वो narrow down हो जाएगा आपको A to Z सब कुछ नहीं पढ़ना होता है किसी particular subject में कुछ particular topics ही है जो important है और UPSC बार बार घुमा फिरा के उन्हीं चीजों से question पूछता है 2023 में options जो थे वो difficult कर दिये थे बच जो themes था ना वही same themes था जो UPSC पूछते आ रहा है मैंने last year सारे subject जितने repeated theme तो उनको analyze किया था you can see यह geography का theme wise analysis है मैं इस year भी analysis करूँगा बहुत ज़्यादा change नहीं आएगा बस 2023 का add हो जाएगा यह geography का हो गया इसके बाद you can see यह art and culture का है इसी तरह मैंने history का polity का सबका analysis किया है मैं सारे pdf को telegram पे डाल दूँगा and you can download it from there now जब भी आप PYQ का analysis करो आपको question के जो important concept हैं जो important facts हैं उनके notes prepare करने बहुत important है बहुत जादा notes नहीं बनेगा मुश्किल से 12-15 page का notes बनेगा और आपको वही facts लिखने हैं जो आपको अपने static notes में नहीं मिलते हैं जैसे आप देखो यह 2023 के paper का analysis है और जो भी important topics हैं जो भी important concept हैं मैंने इसमें include किया है यह notes मैंने आपको देनी के लिए बनाया है इसलिए इतना formal तरीकिस बनाया है बट अगर आप इसको खुद के लिए बनाओगे तो आप अराम से rough page में चीज़ों को arrow mark दे के और short करके बना सकते हो now your IQ analysis के बाद back to basic सबसे important prelims में है static subject बहुत लोग ऐसे हैं जो static को compromise करके current affairs पे चले आते हैं सबसे बड़ा blender करते हैं सबसे बड़ी गलती कर रहे हो अगर आप static को compromise कर रहे हो मैं आपको 200% guarantee से बोलता हूँ अगर आपका static strong है ना तो कोई नहीं रोक सकता आपका pre निकलने से बड़ अगर आपका static week है तो आप चाहें कितना भी current affair पढ़ लो आपका pre नहीं निकलेगा और static में भी मेंने 3-4 subject हैं एक आपका quality हो गया economics, history, geography आपको इनको master कर लेना है सारे subject के resources defined हैं सिर्फ एक एक book पढ़ना है multiple resource को भूल के भी use नहीं करना है ना यहाँ देखो मैंने लिखा है कि comfort zone को avoid करना है वैसे आपको जो भी लगता है अपका comfort zone है तो उससे आपको बाहर निकलना ही है अगर आपको quality पढ़ना अच्छा लगता है तो ऐसा नहीं कि आप सादर quality पढ़ते रहो आपको economy, history, geography सब पर focus करना होगा mainly यहाँ मैं history की बात कर रहा हूँ because बहुत लोग art and culture, ancient, medieval को छोड़ देते हैं बट आप पिछले सालों के trend देखोगे तो art and culture, medieval, history से question बढ़ रहे हैं तो उस हिसाब से आपको अपना approach भी change करना पड़ेगा आप यह नहीं सोच सकते हो कि मुझसे रटा नहीं जाता तो मैं इसको नहीं करूँगा आप नहीं करोगे तो कोई और करेगा science और environment देखो mainly current affair based आता है environment में तो कुछ static topics होते भी हैं but science mainly current affair based आता है इसके बाद current affair की बात करें तो current affair में fomo avoid करना है कुछ भी करके fomo के trap में आपको नहीं जाना है कि मैं ये भी पढ़ लेता हूँ मैं वो भी पढ़ लेता हूँ trust me एक level के बाद आपका current affair सही नहीं होगा चाहे आप कितनी भी magazine पढ़ लो कितना भी newspaper पढ़ लो hard work तो आप करी रहो साथ में आपको smart work भी करना है ऐसा नहीं कि आप सारे magazines के पीछे भाग रहे हो एक ही magazine पढ़ो बट अच्छे से पढ़ो थोड़ा backward linkages कर लो इतना ही analysis करना है इतना ही current affair पढ़ना है कि आपका static compromise नहीं हो static से मुझे याद आया दोखो मैंने यहाँ पर resources की बात किया बहुत लोग multiple resources यूज़ करते हैं काफी लोग यह बोलते हैं कि इस resource से direct question आया यहाँ से direct question पूछा गया तो यहाँ पर आप एक बात याद रखो ना कि वो जो books होते हैं वो बाद में लिखे होते हैं इसी रहे it's highly possible लोगों ने निकालाएं और आगे भी निकालेंगे now current affair के बाद test series का बहुत important role है बहुत लोग ऐसे हैं जो test series लगाते ही नहीं है जोको test series आप नहीं लगाओगे न तो आप अपने आपको judge नहीं कर पाओगे कि आप कितने पानी में हो I know कि test series का बहुत जादा value नहीं होता है UPSC के paper में और coaching के test series में जमीन आसमान का फर्क होता है बट फिर भी test series लगाने से at least आपको ये पता होता है कि जो चीज़े आप पर रहे हो उसको आप exam में apply कर पा रहे हो कि नहीं कर पा रहे हो और कभी भी right time नहीं आएगा कि जब आप test series के लिए 100% तयार हो जाओगे हमेशा आपको ये लगेगा कि मैं 100% तयार हो जाता हूँ मैं इसको revise कर लेता हूँ इसको revise कर लेता हूँ फिट test series देता हूँ तो वो दिन कभी नहीं आता है आप test series उठाओ देना start करो because any which पे आपको main exam में 30-35 questions से जदा आएगा नहीं तो जो real question आपको आता रहेगा वो 30-35 रहेगा इसके बाद 10-12 questions ऐसे होंगे जिन में आपको कोई idea नहीं रहेगा बचे वे जो 40-45 questions है जितनी पढ़ाई पढ़ी है आपने इसको solve करने में लगता है so कोई भी right time होता नहीं है कभी भी आप 100% prepare नहीं होते हो और इसी चक्कर में आप test series को avoid करते रहते हो तो वो चीज़ नहीं करना है test series में भी आप full length test को priority दो एक-एक sectional लगा सकते हो but majority आप FLTs लगाओ because FLTs में आप overall check होते हो एक वक्त आप quality question tackle कर रहे होते हो just थोड़ी देर बाद history आ जाता है फिर economics आ जाता है तो आपको अपने brain को वैसे prepare करना होता है switch करने के लिए next test series करने के बाद उसका analysis करना बहुत important है आप अगर analyze नहीं कर रहे हो तो silly mistake नहीं करना है देखो silly mistake होगा no doubt आप कितना भी precaution ले लो but exam का जो ambience होता है exam का जो atmosphere होता है बहुत अलग होता है silly mistake होना है लेकिन आपको कोशिश करनी है कि जितना कम से कम silly mistake हो सके उतना कम silly mistake आप करो इतना silly mistake मत करना कि वो आपके selection को recite करने लगे now the last thing is C set C set कितना important है I don't think कि last year के बाद मुझे बोलने के जरूरत है बहुत tough C set आया था पिछले साल हो सकता है वैसा paper इस साल भी दे उससे ज़ादा tough भी दे सकता है उससे easy भी दे सकता है तो आपको हर situation के लिए ready रहना है exam के बाद कुछ लोग आपके साथ खड़े होंगे कुछ लोग आपके against में खड़े होंगे कुछ लोग बोलेंगे कि हाँ भाई C set बहुत tough आया था कुछ लोग हो सकता है बोलें कि C set बहुत easy आया था but ultimately C set ना clear होने का प्री ना clear होने का जो burnt है जो consequences है वो आपको phase करना होता है उस phase में आप फिर से ना जाओ इसलिए सबसे important है कि C set को आपको last minute तक नहीं छोड़ना है ऐसा नहीं कि आप April में जाके मई में जाके C set कर रहे हो C set आपको थोड़ा सा भी week है week नहीं भी है तब भी C set आप जहन से फैप से थोड़ा थोड़ा करना start कर देना based on your strength and weaknesses जितना दुख GS1 qualify करने का नहीं होता है उससे लाग गुना दुख होता है C set ना qualify करने का और यह आपको जानना है तो आप उनसे पूछ सकते हो इनका C set एक marks या दो marks से रुखा है and the final thing is memorization and active learning देखो इस reality की इस paper में आपको चीज़ें याद करनी होंगी काफी चीज़ें ऐसी हैं जो आपको road learn करनी पड़े उसके लिए आप active learning technique का use कर सकते हो यह technique कैसे काम करती है कैसे आप active learning को अपने history में, economy में, polity में उनको question form में revise करो for example अगर आपको लक्षमी कांथ revise करना है तो आप इस PDF को download करो लक्षमी कांथ का एक एक chapter पढ़ते जाओ उसके बाद इस PDF पे आओ यहाँ जो भी questions दिये गए हैं उनको आप पढ़ो उनके answer करो और जब आपको बाद में revise करना होगा तो आप लक्षमी कांथ मत उठाओ आप इसी PDF से लक्षमी कांथ को आराम से revise कर सकते हो तो ऐसे मैंने लक्षमी कांथ के spectrum के economics के geography के telegram पे already upload किया है आप उसको download करके अपने revision purpose के लिए use कर सकते हो अगर मैं finally बात करूँ तो यह आपका template रहा यह कुछ check boxes रहे आप paper के लिए prepare कर रहे हो तो यह check boxes आपके tick होने चाहिए PYQ analysis होना चाहिए static आपका prepare होना चाहिए static पर आपको ज़्यादा focus करना है current affair को आपको cost to benefit analysis के हिसाब से पढ़ना है test series आपको करना है c set आपको करना है और बाके इन सब चीजों के effectively पढ़ने के लिए आप memorization और active learning technique यूज कर सकते हो so this is the simple technique simple template which you can follow to clear UPSC prelims and सच मानी अगर आप इन चीजों को wholeheartedly कर लेते हो तो चाहे जैसा भी paper आए आपका pre नहीं रुकेगा